हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गाइस कि Samsung Galaxy A23 phone में आप लोग बैक बटन को कैसे लगा सकते हो। अगर आपके पास एक Samsung Galaxy A23 phone है और इस फ़ोन में जो है आपको बैक बटन को लगाना है। अगर आपके फ़ोन में बैक करने के लिए कोई भी बटन नहीं है गाइस, जैसे कि तो देख सकते हैं यहाँ पर बैक करने के लिए नीचे कोई भी बटन्स नहीं है। अगर आपने बहुत सारे फ़ोनों में देखा होगा कि यहाँ पर बैक करने के लिए तीन बटन होते हैं गाइस, तो अगर आपको भी कुछ इस तरीके से ही जो है बटन को लगाना है, यहाँ पर वर्चुअल आप लोग three button navigation को लगाना चाहते हो तो कैसे आप लोग अपने इस फ़ोन में बैक बटन को लगा सकते हो गाइस, आज के वीडियो में मैं ही बताऊंगा आप लोगों को, इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखिए और अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। तो चलिए गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। बैक बटन को लगाने के लिए आपको सबसे पहले जो अपने इस फ़ोन के सेटिंग्स में जाना है। सेटिंग्स में जाने के बाद थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो आपको एक ऑप्शन मिलेगा गाइस डिस्प्ले का। तो इस डिस्प्ले के ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा गाइस नेविगेशन बार का। तो इस नेविगेशन बार के ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिए। क्लिक करते ही देख सकते हैं यहाँ पर दो ऑप्शन मिलेंगे, बटन्स और स्वाइप गेस्चर्स का। तो देख सकते हैं अगर आपको जो बैक बटन लगाना है तो यहाँ पर बटन्स का ऑप्शन होगा, बटन्स पे क्लिक कर देंगे। क्लिक करते ही देख सकते हैं मेरे फ़ोन में बटन्स आ चुके हैं। अभी देख सकते हैं बैक करने के लिए यहाँ पर वर्चुअल बटन है गाइस, और ये सबसे इजी टू यूज़ है, ठीक है गाइस। ये गेस्चर बटन जो पहले लगा हुआ था वो थोड़ा सा हार्ड होता है गाइस सबके लिए, लेकिन ये बैक बटन जो है सबसे ईजी टू यूज़ है, आप लोग ईजीली इसको यूज़ कर पाएंगे। बैक बटन को उल्टा करना है तो देख सकते हैं इस वाले बैक बटन को आप लोग इधर ला सकते हो, इस वाले बैक बटन को आप लोग इधर ला सकते हो। तो कुछ इस तरीके से आप लोग अपने Samsung Galaxy A23 phone में आप लोग बैक बटन को लगा सकते हो। तो कैसा लगा गाइस आप लोगों को ये वीडियो? अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिए। मिलते हैं कल एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।